नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। तो आज का हमारा डिस्कशन है Working with Crown Immigration, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो हमारे दो ऑफिस हैं, एक दिल्ली के अंदर है और एक Ambala के अंदर है। यहाँ पर हमें आप ये समझ सकते हैं पार्टनर की रिक्वायरमेंट है, जहाँ वहाँ पर एक डेडिकेट Staff की रिक्वायरमेंट है। इवन हम उसके ऊपर अपना प्रॉफिट एंड शेयरिंग बेसिस के ऊपर भी वर्क कर सकते हैं अगर आप उसके अंदर इंटरेस्ट रखते हैं। तो आज मैं जो डिस्कशन करने जा रहा हूँ तो ये बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटीज़ आपके लिए लेकर आया हूँ, लेकिन हमें बहुत सीरियस लोग ही कॉन्टैक्ट करें। जो शॉर्टकट हैं, एक दिन में ही सारा कुछ करना चाहते हैं, वो वो हमें प्लीज़ अवॉइड करें। अगर आपने किसी भी पर्सन ने फ़ौज की नौकरी की होगी तो उनको मालूम है कि वहाँ पर स्ट्रेस क्या रहती है, हर टाइम डंडा ही रहता है। तो ऐसे ही जो हमारा हेड ऑफिस है Jalandhar का, वहाँ पर मैं खुद बैठता हूँ, फोर्स में रहा हूँ, और यहाँ पर भी पूरी की पूरी मतलब प्रेशर रहता है Staff के ऊपर भी, ब्रांचेस के ऊपर भी, क्योंकि फोर्स में भी हर एक चीज़ टाइमिंग के सिस्टम से है। टाइमिंग में ऑफिस में आना है, टाइमिंग में वर्क करना है, ऐसे ही झूठ सच नहीं बोलना, बेवकूफ़ नहीं बनाना किसी को। वो चीज़ें हमने बारह साल में सीखी है। वही सिस्टम हमने पूरी अपनी जो कंपनी है Crown Immigration उसमें इम्प्लीमेंट किया हुआ है। अभी हमें भी चौदह साल हो गए हैं। जब मैंने भी काम स्टार्ट किया था, पहले एक स्टेप से स्टार्ट किया था। ऐसे तो नहीं हो तो मैं ये बड़ी कुर्सी पर आकर बैठ गया था। पहले मेरे पास एक छोटा सा टेबल, एक स्टूल पर आकर मैंने काम स्टार्ट किया था और डोर टू डोर लोगों के ऑफिस में जाकर, इवन जितने भी बी एफ एस है उनके आगे खड़े होकर लोगों से रिक्वेस्ट करनी, सर हमसे भी फॉर्म भरवा लो, हम भी आपका अच्छा काम कर सकते हैं। इवन जो बड़े बड़े ऑफिस है उससे उनसे ज़्यादा हमें काम आता था उस टाइम भी, बट लोग बिलीव नहीं करते थे, कहते यार इनको क्या आता है, जो चलते फिरते लोग हैं। फिर हमने भी स्ट्रगल की काफ़ी, एक टेबल से फिर हमने अच्छी सी चेयर लगा ली, अच्छा सा टेबल रख लिया, अच्छी सी क्लाइंट चेयर रख ली, अच्छा सा ऑफिस ले लिया। क्योंकि जैसे जैसे हम काम करते गए हमें अच्छा रिस्पॉन्स मार्केट से मिलता गया, तो उसी तरीके से हमारी जो कंपनी है Crown Immigration मतलब स्टेप बाय स्टेप चढ़ती गई। ऐसा तो है नहीं है कि पहली स्टेप से सीधा ही हम दसवीं स्टेप में हमने छलांग लगा दी, उसमें तो कोई भी सक्सेस नहीं होता। कोई बच्चा भी है ना, उसको भी टेंथ करने के लिए दस साल लगते हैं। वो भी ऐसा नहीं है कि वो अभी पैदा हुआ है एक साल फर्स्ट ईयर में, पहले पहली में था, पहली सीधा दसवीं में चले गया, उसको भी दस साल लगते। कोई भी चीज़ है उसको करने के लिए टाइम लगता है, बट हमारे लोगों में पेशेंस नहीं है। अगर आप कोई बिजनेस भी स्टार्ट करते हैं ना, बिजनेस भी जब कोई स्टार्ट करते हैं तो उसको चलाने के लिए दो दो तीन तीन साल, इवन मतलब इवन सेवेंटी टू एट्टी परसेंट तो फेलियर ही हो जाते हैं बिजनेस में, बंद करके भाग जाते हैं। अच्छा, जो सक्सेस होते हैं उनके अंदर पेशेंस होता है, पेशेंस के अलावा उनको सिस्टम के बारे में मालूम होता है कि मैंने अभी बिजनेस स्टार्ट किया है तो इट विल टेक टाइम कि हाँ इसको एटलीस्ट दो साल तो मुझे एक साल से लेकर दो साल तो ऐसे खर्च करना ही पड़ेगा और मैंने अपना कर्म कर ही जाना है, अपने एफर्ट्स कर ही जाने हैं। आइदर मुझे को आउटपुट आ रही है या नहीं आ रही है। तो एफर्ट और कर्म क्या है कि आप अपने ऑफिस के टुवर्ड्स ऑनेस्ट हैं, टाइमिंगली टाइमिंगली आ रहे हैं और बिल्कुल ट्रांसपेरेंसी से क्लाइंट्स को इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहे हैं। दैट इज़ कॉल्ड कर्म, जहाँ अपनी जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है उसको परफॉर्म कर रहे हैं। लीव अबाउट द कि रिजल्ट मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, रिजल्ट हंड्रेड परसेंट मिलेगा अगर आपके अंदर डेडिकेशन है। इस वीडियो बनाने का कारण ये है कि मेरे ये दो ऑफिस पड़े हुए हैं दिल्ली के अंदर और करना और Ambala के अंदर। हमें इस ऑफिस में पार्टनर चाहिए, चाहे वो प्रॉफिट एंड शेयरिंग बेसिस के ऊपर, जहाँ डेडिकेटेड Staff चाहिए जो कि लेबोरियस हो हमारे जैसा। जैसे हम अगर आठ घंटे ऑफिस में आए हैं तो आठ घंटे प्रॉपरली परफॉर्म करेंगे। ये नहीं है कि क्लाइंट को ना क्लाइंट का फ़ोन उठा रहे हैं, हाँ बॉस का फ़ोन आएगा सिर्फ बॉस का ही उठाना है, वो लोग तो बिल्कुल हमें कॉन्टैक्ट ना करें। और अगर उस ऑफिस को वो अपना ऑफिस समझकर चलाना चाहते हैं वो हमें कॉन्टैक्ट करें। और दूसरा रह गया आउटपुट, और ये मेरी गारंटी है, मैं इस वीडियो के थ्रू बता रहा हूँ, lot of clients in Delhi. Delhi मतलब मेन हब है, बहुत क्लाइंट्स हैं। बेचारे दिल्ली के क्लाइंट हमें Jalandhar में आके मिलते हैं। कारण क्या है कि हमें आज तक कोई कॉम्पिटेंट पर्सन नहीं मिला उस ऑफिस को लुक आफ्टर करने वाला, वो दिल्ली वाला और अम्बाले वाला। तो अगर आपके अंदर कॉम्पिटेंसी है, लगा लगाया बिजनेस है और जिसके अंदर आपको इमीडिएटली रिटर्न मिल सकती है, क्यों? क्योंकि हमारी जो 12 से 14 साल की ऑलरेडी स्टैंडिंग है, लोग Crown Immigration के ऊपर हाथ जोड़ता हूँ, ट्रस्ट करते हैं। ऐसा नहीं है कि लोगों को बेवकूफ़ हम बनाते हैं। इसलिए तो क्लाइंट बेस बहुत अच्छा है, लेकिन हमें पर्सन वो चाहिए जो क्या है, सीरियस है टुवर्ड्स वर्क के, वो ही हमें कॉन्टैक्ट करें। ऐसा नहीं है कि यार मैं पैसा लगाने के लिए तैयार हूँ, ना ऑफिस में आ रहा है, ऑफिस बंद है, क्लाइंट बाहर खड़े हैं, वो वाला बंदा तो बिल्कुल हमें कॉन्टैक्ट ना करें। जो बंदा चाहता है कि मैंने लाइफ में सक्सेस होना है दो एक का या दो या तीन साल के अंदर, वो पर्सन हमें कॉन्टैक्ट करें। वो फुल फ्लेज ऑफिस है, पूरे फ़ोन पिछले छः सात साल से वहाँ पर वर्किंग कर रहे हैं, वो सारे के सारे फ़ोन मैंने अभी Jalandhar ऑफिस में रखे हुए हैं, क्योंकि Staff नहीं है, शॉर्टकट मिलते हैं। वो क्या करते हैं, आते हैं ऑफिस में दो चार महीने काम करते हैं, देखने के बाद यार ये काम बहुत ईजी है, छोड़ के चले जाते हैं, अपना स्टार्ट करते हुए फेलियर हो जाते हैं, फिर इधर उधर घूमते, फिर फ़ोन करते सर अभी रख लो, फिर उसके बाद हम अवॉइड कर देते हैं कि नहीं अभी नहीं रखना यार, ये बंदा है ही शॉर्टकट है, जो हमें नहीं समझ पाया तो ये किसी को समझ नहीं पाएगा। और हमारी कभी भी बैड इंटेंशंस नहीं रहती, चाहे कोई हमारे पार्टनर है, चाहे हमारे एम्प्लॉयज़ हैं, जितने भी हमारे साथ वर्किंग कर रहे हैं, हम हर एक बंदे का वेलफेयर सोचते हैं कि नहीं यार हमसे काम कर रहा है, अभी कोई टाइट है, कोई शादी है, कोई मैरिज है, कोई कुछ हो गया, कुछ ना कुछ कुछ इसके लिए किया जाए।
तो जो भी सैलरीज उनकी बनती है, अभी कोविड था, जो भी हमसे बनता था हम उनको देते रहे, वो भी कभी नाराज़ नहीं हुए, वो भी हमारे मोढे के साथ मोढा लगाकर साथ में चलते हैं कि ठीक है सर, जैसा भी है आप सिचुएशन को हैंडल कर रहे हैं। लोगों को तो आज की डेट में किसी से पाँच सौ रुपया भी मांगो देने के लिए तैयार नहीं रहता। तो आप अगर इन ऑफिसेज में काम करना चाहते हैं या इसको फुल फ्लेज अपने हैंड अंडर लेना चाहते हैं प्रॉफिट एंड शेयरिंग के ऊपर, तो मुझे कॉन्टैक्ट करें। मैंने अपना पर्सनल नंबर इस स्क्रीन के ऊपर लगाया है, तो आपने मुझे अपना सिर्फ रिज्यूम भेजना है और मैं प्रेफरेंस उनको दूंगा जिनको इस इंडस्ट्रीज़ के अंदर नॉलेज है, और प्रॉपर मैं ट्रेनिंग हेड ऑफिस के अंदर दूंगा। लाइव फ़ोन्स कैसे सुनने हैं, आपने अपना डाटा कैसे मेंटेन करना है, मेंटेन करने के बाद किस टाइप की आपने काउंसलिंग क्लाइंट्स को प्रोवाइड करनी है। इवन जो आप हैं वहाँ पे फ्रंट हैंड, बैक हैंड में यहाँ का Jalandhar ऑफिस है जिसने सारा फाइलिंग का देखना है, लेकिन आपको जो मैं हेड ऑफिस में ट्रेनिंग दूंगा उसके अंदर फाइलिंग की एवरीथिंग आपको हमारा जो Staff है वो बताएगा। इवन आप मेरे साथ दो घंटे बैठ के देखिए डेली, जब आप ट्रेनिंग लेने आएंगे आपको पता रहेगा कि कितना प्रेशर डायरेक्टर्स के ऊपर भी रहता है, कितने फ़ोन्स आते हैं, किन को जवाब देता रहता है, और हर एक क्लाइंट्स का डाटा मेरी फिंगर्स के ऊपर रहता है जितने भी Crown Immigration के साथ चल रहे हैं। क्यों? क्योंकि we are the responsible person. तो अगर आपके अंदर ऑनेस्टी है, डेडिकेशन है, और ये मेरी गारंटी है, you can make a lot of money as well as your career. आप बहुत कुछ कर सकते हैं अगर Crown Immigration के साथ चलते हैं इन दो ऑफिसेज के लिए, क्योंकि इन दोनों ऑफिसेज के लिए हमारे पास कई बार डिफरेंट डिफरेंट टाइप के लोग आए, लेकिन सब शॉर्टकट आए, इसलिए हमने उसको क्लोज करना बेहतर समझा कि क्लोज रहने दो इंस्टेड ऑफ कंप्लेंट्स, कि लोगों की कंप्लेंट आए। जो काम मैं नहीं करता, अभी पीआर का कनाडा का स्टार्ट किया था मैंने, तो उसके बाद हमारे पास कोई Staff नहीं मिला जिसने मुझे, मैं अकेला बंदा हूँ, मुझे साथ में कोई असिस्टेंट भी चाहिए जो अच्छे, जिनको नॉलेज हो, वो मिला नहीं। मैं आज की डेट में फाइल नहीं ले रहा हूँ। अभी मुझे दिल्ली से फ़ोन आता है, हम उनको स्ट्रेट फॉरवर्ड कर देते हैं कि सर हमारा वो ऑफिस है टेम्प्रेरी क्लोज्ड है, आइदर Ambala और फलाना। अगर आप इमीडिएटली कुछ ना कुछ कैरियर में करना चाहते हैं, अगर आपके अंदर ऑनेस्टी है, डेडिकेशन है, काम को अगर आप पूजा समझते हैं उसके अकॉर्डिंग करेंगे, तो आप इमीडिएटली मुझे कॉन्टैक्ट करो। ये अपॉर्चुनिटीज़ मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर सकता हूँ। तो लास्टली मेरी यही रिक्वेस्ट है कि अगर आप Crown Immigration के साथ मिलके ये प्रोजेक्ट को करना चाहते हैं तो एक बार मुझे ज़रूर संपर्क करें। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.